हुआ है हलो गाईज सिविल बिल्डिंग कस्ट्रक्शन टेक्निकल में आपका स्वागत है तो आज का टोफिक है कि अधिक और फॉंडेशन यानि कि एक से तीन वंजीला घर बनाने के लिए कि अधिक गहराई कितना होना चाहिए कि फॉंडेशन के गहराई कि इतना फिट होना चाहिए कि आपका बिल्डिंग यानि कि घर मत्पूत्र है जैसे झाल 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 कि पहले आपको डिसाइड करना होगा कि आपको ग्राउंड फ्लॉर सिर्फ बनाना है कि सिकेंड फ्लॉर भी बनाना है जैसे ग्राउंड फ्लॉर सिर्फ फ्लॉर भी बनाना है जैसे ग्राउंड फ्लॉर ग्राउंड फ्लॉर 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 झाल झाल कि कि दोस्त कि कि दोस्त कि घर बनाने से पहले, पहले खुद डिसाइट करना है आपको, कि मुझे कितना मंजिल तक आप मुझे बेडिंग बनाना है, उसी इसाब से फॉंडेशन के गाराई आपको रखना है, समझ गया है, तो ग्राउंड फ्लोर के फाउंडेशन के गाराई होना चाहिए, ग्राउंड फ्लोर का फाउंडेशन के गाराई होना चाहिए, कि अई फ्लोर के गाराई है, आपको रहते हैं, कि वहाई है? कर दो कि से लेकर साड़े तीन फिट तक आप फार्डेशन के गहराए कर सकते हैं और बाद फ्रस्ट फ्लोर और ग्राउंड फ्लोर कर गहराए कितना होना चाहिए कि फ्रस्ट फ्लोर ग्राउंड फ्लोर और फ्रस्ट फ्लोर का दोनों को बनाना हो तो आपको साड़े तीन फिट से लेकर साड़े सोरी साड़े तीन फिट से लेकर चार फिट तक आप गहराए कि फॉंडेशन का अब कर सकते हैं कि सब्सक्राइब हे उसरन जह सब्सक्राइब आपको तीनों एक से तीन मंजीरा बनाने के लिए आपको पास से छे फिट फाउंडेशन का घराई होना चाहिए समझें दोस्ते लेकिन आपको बिल्टिंग बनाने से पहले आपको डिसाइड कर लेना है फिटर समझना है फिटर के लिए कितना बिल्डिंग मुझे तक बनाना है उसी हिसाब से आपको फॉंडेशन तैयार कर गहराई करना है तब आपको बिल्डिंग सक्सेस्पूर्ड हो सकता है मजबूत हो सकता है समझे रहे दोस्ते ओकी गाईजी बच्छा लाईब दोस्ते पॉंडेशन अले पॉंडेशन आपको बिल्डिंग चाहर शॉंडेशन